हाई फ्रेंड्स मैं हूँ राज मैस्को स्वामी स्वागत है आपका मेरी चैनल प्रोडक्ट फोर यू में दोस्तों आज एक एसा प्रोडक्ट का रिविव देने वाला हूँ चोकि आपको माला माल कर सकता है पैसे कमा सकते है आप उससे दोस्तों यह है फुली ओटोमेटिक व सेले इसको पावर सप्लाई ओन करते है आपको सिफ 220 पावर सप्लाई देना है तीनों पीसी भी आपको मिलेगी आपको ऐसे वायर मिलेगा यहाँ पे 220 वल्टेज दीजिए जैसे आप सुरू करेंगे तो यहाँ पे यह सिस्टम सुरू हो जाएगा लेकिन तब सुरू होगा जब यहाँ पे source tank यह जो मेरे आथ में दो वायर देख रही है यह source tank के sensor है मतलब कि जहाँ से हम पानी उठा कर टंकी भरते है आखिर के दो यह source tank के sensor है जब इनको पावर मिलेगा यानि यह दोनों touch होंगे तब यह सुरू होगा दोस्तों तो यह कैसे सुरू करना है तो आप तीन टाइप के sensor यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, चाहे फ्लोंटेक sensor और magnetic या float sensor यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको recommend करता हूँ, कि अच्छी तरह से वाले magnet या float sensor यूज़ करें, तो यह product बड़ा ही काम करेगा float sensor के साथ, तो चलिए शुरू करते हैं, यह मैंने शुरू टेंग की और यह है dry run की, तो dry run की हैं दोस्तों, यह मैं समझाने से पहले यहाँ पर हम चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि यह source tank के दोनो, यह देखिए, टिक की आवाज है याने की relay start हुए, दोनो relay एक साथ start हुए है दोस्तों, यह और यह बंद हो गया, अभी यह बंद हो pump के साथ attach इसको कर सकते है, यह on button का है, यह off button का है, और submersible के बीचन में जाने वाली wire को आप starter में से निकाल सकते है, अभी दोस्तों, यह dry run sensor का utility समझाता हूँगी, कि यह आखिर का wire ही, यह dry run sensor wire है, यह dry run sensor यह होता है, कि मान दीज, आपका pump में fault है, या कुछ problem आ गया, या कुछ भी problem है, तो फिर pump दो मिनट तक ऐसे ही शुरूर रहेगा, उसके बाद अपने आप बंद हो जाएगा, और एक beep की आवा जाएगी, और LED indication होगा, वो कैसे होगा, वो दो मिनट का time लेगा, तब तक हम इसके और सारे features को देख लेते हैं, यह पीला color का आप wire देख रहे ह है, जो यह common wire है, और यह है dry run, तो इसको मिलना चाहिए, यह दोनों touch होने चाहिए, मतलब dry run sensor आप लगा सकते है market में, और चाहिए कि dry run facilities नहीं चाहिए, तो इस दोनों को आप sort कर सकते हैं, तो भी काम चाहिए, फिलार हम टेस्टिंग करने के लिए देखते हैं, कि dry run sensor कैसे क काम करता है, यहाँ पर LED indication हम सब ले लेते हो, आपको मैं बता देता हूँ, यहाँ पर एक switch दिया गया है, auto और manual का switch दिया गया है, यह switch अगर नीचे रहा, यह देखें, फिलाल यह नीचे है, तो यह automatic mode पर है, जैसे आप ऊपर करेंगे, तो यह manual mode पर चला जाएगा, manual mode पर क ठीक है फ्रेंट्स, अभी इसका, जो heart है, वो यहाँ पर controller दिया गया, यह फार फार glass epoxy PCB है, आप देख सकते हैं, बहुत ही बढ़िया और इसमें बहुत ही कम component यूश किये गये है, जो भी कुछ है, इसके heart यानि कि यहाँ पर है, तो मैं चाहता हूँ, कि इस product के साथ आप dealing क जी है, तो आपको बहुत बड़ा मुनाफा मिलेगा, और इस product को कैसे खरीदा जाता है, वो मैं इसके description में, इसका email address दे दूँगा, आप email करके भी ले सकते हैं, दोस्तों, तो दोस्तों, मैं एक और बात आपको बता देता हूँ, यहाँ पर, इस product में जो screw के, जो दिये निकलती है, और इसमें एक fusible register है, ताकि अगर को बैचांस कोई गरबड होती है, तो यह register उड़ जाएगा, सिख 50 पेसे का register है, आप वापस product को शुरू कर सकता है, इसमें कोई, आपको ज्यादा नुकसान नहीं हो सकता है, और यहाँ पर एक alarm दिया गया है, जो यह बीपर क अगर dry run sensor को कोई contact नहीं होता है, तो वो बजना सुरू हो जाएगा, फिलाल हम देख रहे हैं यहाँ पर कि हमने dry run sensor को ऐसे ही लखा है, isolate कर दिया है, इसको कोई contact नहीं है, comment का sensor का, तो अभी 2 मिनट जैसे होगा, यह सुरू हो जाएगा, यहाँ पर आप 2 मिनट, 3 मिनट अप देख रहे हैं, वो 10 एंपियर का relay है, बहुत ही अच्छा लोड ले लेगा, यहाँ पर green connector दिये गए है, यहाँ से आपको wire निकालके, वो starter में लगाना है, दूसरा दोस्तों कि इसके साथ आप monoblock pump को भी attach कर सकते हैं, यह relay के साथ, यह relay जो continuous on है, उसको आप series में लगा यह monoblock pump के साथ, तो आपका pump भी इसके साथ attach हो जाएगा, जो कैसे काम करेगा, वो dry run के साथ काम कर सकता है, और monoblock pump के बात कर जाए, तो दोस्तों मैं आपको बता दू कि यह relay है, 10 ampere capacities के, इसके 200 volt और 10, आप देख रहे हैं, यह dry run rencer भी पर बज़ रहा है, थोड़ी देर क इसको बचाए, अभी इसको बंद करने के लिए आपको एक बार switch off करना पड़ेगा पूरा system को, तो हमने यह switch off कर दिया, दुबारा switch off किया, तो यह दुबारा शुरो गया, लेकिन अभी dry run sensor off हो गया है, अभी मान लिजिए इसको manual mode से, mode में जाने देते है, तो इसको upper करना ह जैसे आप upper करेंगे, तो यह पूरा system manual mode पर चला जाएगा, और दोस्तों आगे इसे कैसे काम करता है, वो भी दिखा दू आपको, तो अभी यह देख लिजिए, कि मान लिजिए कि dry run sensor है, वो मिलने लगा है उसको power, तो यह dry run sensor common sensor के साथ, यहाँ पर लगा देते हैं, आप द mean wire है, यह हमारा top sensor है, तो इसका क्या किया जाएगी, दोस्तों तो इसको जैसे ही touch होगा, मतलब यगर top sensor आपकी टंकी भर गए ऐसा, तो यह फटाक से system को off कर देगा, तो वह कैसे करेगा, हम देखते हैं, जैसे मैं इसको छूरा, दोनों को touch करूँगा, relay आवा जाएगी, औ और वहाँ पे LEDB indication बदल जाएगा, देखिए, खटाक हुआ, यानि ये relay off हो गया, कौन सा वाला relay, ये वाला, ये तो ओल्रेडी off है, ये तो सिर्फ 5 second के लिए और नकर off हो जाता है, तो दोस्तों इसी तरह के से पूरा system काम करता है, दुबारा अगर हम बात करें, कि system को शु सकते हैं, thank you very much friend, आज के लिए इतना काफी है, इस चैनल को subscribe कीजिए, like कीजिए, share कीजिए, अपने दोस्तों के साथ, ऐसे और वीडियोज पाने के लिए, bye bye